नमस्ते दोस्तों दोस्तों फिर से स्वागत है आपके अपने ही Digital Tyari के इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज अपना मेन चैप्टर परसेंटेज के अंदर। दोस्तों एक टॉपिक है अपना चुनाव संबंधी प्रश्न, Election Based Questions. दोस्तों मैं आज आपको हर तरह के क्वेश्चंस करवाने वाला हूं जो चुनाव संबंधी समस्या में आते हैं। स्टार्ट करते हैं दोस्तों। उससे पहले मैं कुछ आपको बताने वाला हूं बेसिक, तो बेसिक को जरूर आप नोट कीजिएगा कि चुनाव संबंधी समस्या में कौन-कौन से वर्ड, कौन-कौन सी टर्म्स आपको फेस करनी पड़ेगी। आइए दोस्तों, सबसे पहले आपको ध्यान ये रखना दोस्तों कि कुल मत यानी टोटल वोट्स, कुल मत इनको बोलते हैं टोटल वोट्स, ये आपको हमेशा मानना है दोस्तों सौ एक्स। और सौ एक्स भी कब मानना है ये भी ध्यान रखिएगा, जब कुल वोट दिए हुए ना हो, ना हो, ये ध्यान रखिए। अगर क्वेश्चन में पहले से ही वोटों की संख्या दे रखी है तो आपको सौ एक्स नहीं मानना है, ठीक है। और कौन कौन से वर्ड आते हैं इसके अंदर, एक तो आ गया कुल मत और कुल वोट्स यानी हंड्रेड एक्स। इसके अलावा जो नाम आता है पहला, डाले गए मत, डाले गए मत, ये वो वर्ड है जो आपको परेशान करते हैं, डाले गए मत। कास्टेड वोट, इंग्लिश में बोलेंगे इनको कास्टेड वोट। सेकंड नंबर आता है दोस्तों अवैध। अवैध का मतलब होता है इनवैलिड डिक्लेयर कर देते हैं, इनवैलिड। तीसरा आता है वैध। दोस्तों जब चुनाव में अवैध वोट घोषित हो जाते हैं तो जो गिनती होती है, जो काउंटिंग होती है, वो वैध मत पे होती है, ये आपको ध्यान रखना होता है, ठीक है, वैलिड वोट्स। चौथा नंबर आता है दोस्तों, कुछ व्यक्ति जिंदा होते हैं। जिंदा होने का मतलब क्या है, in the sense voting list में उनका नाम होता है, लेकिन वो व्यक्ति या महिलाएं अपने वोट का इस्तेमाल नहीं करते, यानी जिस दिन चुनाव होता है उस दिन वो देने नहीं जाते। तो क्या लिखा आएगा लाइन में, वे लोग जो अपने मतों का प्रयोग नहीं करते हैं, यानी आपको मेंशन होगा दस प्रतिशत मतदाताओं ने अपने मतों का प्रयोग नहीं किया, they are not use their votes, ठीक है। तो ये वर्ड्स है। तो इसके अंदर जो आपको ध्यान रखना है दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट वो है टोटल वोट्स हमेशा सौ एक्स मानना है जब दिया हुआ नहीं हो और ऑलरेडी दे रखा है तो फिर आप इनको उसको लेके करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं अपन पहले सवाल से। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पे है दोस्तों, ध्यान से देखिएगा। पहले मैं पेन का कलर चेंज कर देता हूँ, आइए देखिएगा, ध्यान से पढ़ते हैं, देन अपन सवाल को सॉल्व करेंगे। देखिए कौन से एग्जाम में आया हो वो भी मैंने मेंशन कर रखा है जिससे आपको दिक्कत ना हो। सारे वही सवाल है दोस्तों जो एग्जाम्स में आ चुके हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। दो उम्मीदवारों के बीच, देखिए दोस्तों उम्मीदवार यानी कि दो पार्टियां हैं, कितनी, दो।
दो उम्मीदवारों के बीच एक चुनाव में एक को, एक पार्टी को कुल वैध मतों का, देखिए दोस्तों यहाँ लिखा हुआ है कुल वैध मतों का, इसका मतलब वहां बदमाशी हुई है, यानी कि कुछ ना कुछ वोटों को फर्जी घोषित किया गया था। एक को कुल वैध मतों का साठ प्रतिशत मत प्राप्त हुआ और दस प्रतिशत मत अवैध थे। कितने दोस्तों? दस प्रतिशत। ये देखिए ध्यान से, इसका मतलब जो काउंटिंग हुई है दोस्तों वो हुई है अपने नब्बे परसेंट, यानी दस परसेंट अपना काम का नहीं है। यदि कुल मतों की संख्या देखिए दोस्तों आठ हजार थी, इसका मतलब आपको सौ एक्स नहीं लेना है, अपन को काम जो करना है वो आठ हजार से करना है, यानी टोटल वोटिंग लिस्ट में नेम थे दोस्तों वो टोटल कितने थे? आठ हजार। तो दूसरे उम्मीदवार को मिले वैध मतों की संख्या क्या आती है, आपको बताना दूसरी पार्टी को वैध मतों का कितना प्राप्त हुआ, आपके सामने ऑप्शन है। तो सबसे पहले जो आपको काम करना है दोस्तों वो क्या होगा, ध्यान से सुनिएगा, सौ एक्स नहीं मानते हुए अपन क्या मानेंगे यहाँ पे, ये थोड़ा ध्यान रखिएगा, सौ एक्स नहीं मानना है, यहाँ मानेंगे आठ हजार। क्यों? क्योंकि आठ हजार अपन को मतों की संख्या दे रखी है, ये थोड़ा ध्यान रखिएगा। सबसे पहले देखिए दोस्तों दो पार्टियां थी, उसमें से देखिए दस परसेंट क्या हो गए अवैध, इसका मतलब नब्बे परसेंट, किसका? आठ हजार का आपको कितना निकालना दोस्तों, नब्बे परसेंट। ध्यान से देखिएगा नब्बे परसेंट, यानी कि ये वैध मत है दोस्तों, यानी वैलिड वोट्स कितना हो गया दोस्तों, देखिए डबल जीरो बहत्तर, ठीक है, ये थे आपके एक्चुअल में। तो दूसरे को ऑब्वियस इसका चालीस परसेंट मिला होगा और यही आपको निकालना है। चलिए आइए निकाल देते हैं। बहत्तर सौ का आपको कितना निकालना दोस्तों, चालीस परसेंट, दो जीरो से दो जीरो कट गया, जीरो, ये आठ और ये अट्ठाईस, यानी दूसरे जो उम्मीदवार को आठ हजार में से जब दस परसेंट अवैध मत घोषित करने के बाद, अवैध घोषित करने के बाद में जो बच गए थे वोट बहत्तर सौ में से, उसको मिले थे अट्ठाईस सौ अस्सी, दो हजार आठ सौ अस्सी, यानी सी ऑप्शन। बात समझ में आ गई होगी आपको। मैंने सौ एक्स क्यों नहीं लिया दोस्तों, क्योंकि यहाँ आठ हजार ऑलरेडी आपको मतों की संख्या दे रखी है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड। ये देखिए दोस्तों, ये थोड़ा ध्यान से देखिएगा, ये सीजीएल में आया हुआ है सात दिसंबर दो हजार बाईस को, ठीक है। देखते हैं एक चुनाव में तीन, देखिए दोस्तों दो वाला कर लिया, अब तीन पार्टियां, कितनी है पार्टियां, तीन पार्टियां, तीन उम्मीदवार भाग ले रहे थे। तीसरे स्थान पर रहने वाले व्यक्ति को कुल मतों का, कुल मतों का मतलब वहां कोई बदमाशी नहीं हुई अभी तक, कुल मतों का बीस परसेंट मत प्राप्त हुआ, जबकि विजेता यानी जो जीता वो और प्रथम उपविजेता यानी फर्स्ट रनर अप के मतों के बीच का अंतर है दोस्तों कुल मतों का बीस परसेंट। यदि प्रथम उपविजेता यानी फर्स्ट रनर अप और सेकंड रनर अप के बीच के मतों का अंतर है वो सैंतीस हजार था, तो विजेता को कितने मत मिले? आइए दोस्तों यहाँ आपको कुल वोट नहीं दे रखा है तो सौ एक्स मानेंगे। आइए देखते हैं कैसे। तो टोटल वोट्स कितने मानने दोस्तों इस बार, सौ एक्स।
सौ एक्स में से दोस्तों जो तीसरे नंबर पे था, थर्ड पार्टी थी, उसको मिल रहा है बीस एक्स, यानी कि बीस परसेंट। अब दोस्तों दो पार्टियां और भी हैं, बी और सी, सॉरी ए और बी, उनको कितना मिल रहा है दोस्तों? एटी परसेंट। जोड़ने पे देखिए, क्योंकि इसको बीस मिल गया तो इसको कितना मिल जाएगा? एटी एक्स, और इन दोनों का जो अंतर है दोस्तों वो है बीस एक्स। तो दोस्तों यहाँ से मैं देख पा रहा हूँ तो यहाँ से जो ए और बी मत मिलेंगे वो मिल जाएंगे पचास एक्स। सॉल्व करने पे देखिए पचास एक्स और तीस एक्स, और सी को मिल रहा है बीस एक्स, हो गए टोटल सौ एक्स। अब क्या बोला दोस्तों, यदि प्रथम उपविजेता और द्वितीय उपविजेता का मतों का अंतर, ठीक है, कितना है? सैंतीस हजार था, यानी कि देखिए बी है फर्स्ट रनर अप है और सी है वो सेकंड रनर अप है। इन दोनों के जो बीच का अंतर है दोस्तों, बीच का जो अंतर है, बीच का जो अंतर है दोस्तों, इन दोनों के बीच का अंतर है वो दस एक्स है, और ये दस एक्स जो है दोस्तों सैंतीस हजार के बराबर है। किसके बराबर है? सैंतीस हजार। तो एक जीरो से एक जीरो कट गया, एक्स अपना आ जाएगा यहाँ पे सैंतीस सौ। दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है विजेता को कितने मत मिले, यानी ए को पचास एक्स, कितने मिल रहे हैं? पचास एक्स। तो पचास एक्स यानी एक्स की जगह आप कितना रख देंगे दोस्तों? सैंतीस सौ। जब आप पचास को सैंतीस सौ से गुणा कराएंगे तो आंसर क्या आएगा देखिए, ट्रिपल जीरो लगा देता हूं मैं, सात पंजे पैंतीस, हासिल के तीन, पंद्रह और तीन अठारह, यानी एक लाख पिचासी हजार वोट मिले किसको? सी ऑप्शन। बात समझ में आ गई होगी आपको। ये जितने भी सवाल हैं दोस्तों इनकी प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा, और ये सारे वो सवाल है जो एग्जाम्स में आ चुके हैं। नेक्स्ट देखते हैं, ये पूरा निचोड़ है जितने भी सवाल आपके इलेक्शन में आ चुके हैं। चलिए अब देखते हैं तीसरा नंबर, सीपीओ नौ नवंबर दो हजार बाईस को आया। दो दल हैं, दो दल का मतलब दो पार्टियां हैं, ए और बी के बीच हुए चुनाव में, ध्यान से सुनिएगा, ए को कुल मतों का कितना दोस्तों, कुल मतों का कितना सैंतीस प्रतिशत मत प्राप्त होता है और वह तीन सौ अड़तीस मतों से हार जाता है। डाले गए मतों की कुल संख्या है, मान ले कि कोई भी मत अवैध घोषित नहीं किया गया, यानी हंड्रेड परसेंट वोटिंग हुई है दोस्तों। तो टोटल वोट्स कितना मानते हैं जब नहीं दिया हो तो सौ एक्स मैंने आपको बता रखा है। पार्टी ए को जो मत मिले हैं दोस्तों वो मिल रहे हैं सैंतीस एक्स, क्योंकि सौ का जो सैंतीस परसेंट होगा वो सैंतीस एक्स होगा, और बी को दोस्तों सौ में से ये घटा देंगे तो आ जाएगा तिरसठ एक्स। तो दोस्तों देखिए इन दोनों का जो डिफरेंस है वो ये हार जीत का अंतर होगा। चलिए घटा दीजिए, तेरह में से सात गए दोस्तों छह, पांच में से तीन गए दो, यानी छब्बीस एक्स जो है दोस्तों वो तीन सौ अड़तीस के इक्वल है। तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा दोस्तों, तीन सौ अड़तीस में आपका भाग लगेगा छब्बीस का, छब्बीस एकम छब्बीस बच गया दोस्तों सात, अठहत्तर, तेरह बार, यानी स्पीड फैक्टर एक्स आ गया तेरह, तेरह को यहाँ रख दीजिए, एक्स से गुणा करवाएं सौ इंटू तेरह, तेरह सौ वोट टोटल थे दोस्तों उस चुनाव में। आंसर है आपका बी। देखिए दोस्तों, अगर आपको हमारी क्लासेस पसंद आ रही है, हमारा जो कॉन्सेप्ट है आपको पसंद आ रहे हैं, तो प्लीज़ इस क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए, और बच्चों को भी जोड़िए हमारे इस चैनल में। और क्लास को ध्यान से पूरा देखिए दोस्तों, एंड से यानी शुरू से लगा के एंड तक जरूर पूरा देखें, जिससे आपको समझ में आए क्या है। और सारे सवाल दोस्तों अभी जो रिसेंटली चल रहे हैं वो मैं लेके आया हूँ आपके चुनाव के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चार, देखिए लोकसभा चुनाव में पार्टी ए को कुल वोटों का, ध्यान से सुनिएगा, कुल वोटों का तीस परसेंट वोट मिला, पार्टी बी को कुल मतों का पच्चीस परसेंट, ठीक है, प्राप्त हुआ, और पार्टी सी को शेष वोट मिले हैं और उन्हें पार्टी ए से नौ हजार वोट अधिक मिले हैं, पार्टी बी को मिले वोटों की संख्या ज्ञात कीजिए। वापस से पढ़ते हैं, तीन पार्टियां थी दोस्तों, टोटल मान लेते हैं सौ एक्स। चलिए, ए को कुल वोटों का तीस परसेंट वोट मिला, किसको दोस्तों, ए को, ए को कितना मिल गया, तीस एक्स, ठीक है, और बी को मिल रहा है दोस्तों इसका यानी पच्चीस एक्स, ठीक है। अब देखिए दोस्तों तीस और पैंतीस कितने होते हैं, पचपन, यानी सी को मिल रहे हैं दोस्तों पैंतालीस। तो जीता कौन है चुनाव, सी सामने दिख रहा है। अब क्या बोला है दोस्तों, पार्टी सी को शेष वोट मिले, शेष वोट मिल गए हैं और उन्हें पार्टी ए से नौ हजार वोट अधिक मिले पार्टी ए से। तो पार्टी ए है दोस्तों फर्स्ट रनर अप और विजेता कौन है, सी। इन दोनों का डिफरेंस देख लीजिएगा आप, फिफ्टीन एक्स, और ये किसके बराबर है दोस्तों, नौ हजार के। तो एक्स किसके बराबर आ जाएगा दोस्तों, छह सौ। आपसे पूछा जा रहा है बी को कितने मत मिले दोस्तों, ध्यान से देखिएगा बी को कितने मत मिले, तो ये छह सौ यहाँ रख दीजिएगा, पच्चीस इंटू छह सौ कर लीजिएगा दोस्तों, आपका आंसर आ जाएगा। डबल जीरो पहले रख दीजिए, पच्चीस छह होता है डेढ़ सौ, यानी बी को कितने मत मिल रहे हैं दोस्तों, पंद्रह हजार। और टोटल वोट्स पूछे जाते हैं तो दोस्तों यहाँ से रख दीजिएगा आप साठ हजार वोट हो जाते हैं, लेकिन पूछा बी को कितने मिले तो पंद्रह हजार। ओके, तो बात समझ में आई सौ एक्स का क्या रोल है जब वोट नहीं दे रखे होते और कितना इजी हो जाता है क्वेश्चन। नेक्स्ट पांच नंबर, आइए ध्यान से पढ़ते हैं पहले सवाल को। एक चुनाव में उम्मीदवार एक्स को कुल वैध मतों का, देखिए दोस्तों यहाँ पहले ही पता चल गया यहाँ चुनाव में बदमाशी हुई है। वैध मत जब भी आते हैं इसका मतलब अवैध घोषित जरूर हुए हैं। कुल वैध मतों के सत्तर प्रतिशत मत मिले, ठीक है, किसका, वैध मतों का। यदि कुल मतों के बीस प्रतिशत मतों को कितना दोस्तों, ट्वेंटी परसेंट मतों को क्या कर दिया गया, इनवैलिड डिक्लेयर कर दिया गया। इसका मतलब ये अपने काम का नहीं, काम का है दोस्तों अस्सी परसेंट, क्योंकि गिनती कितने पे हो रही है अस्सी परसेंट, तो ये थोड़ा ध्यान रखें आप।
और मतों की कुल संख्या दोस्तों छह लाख चालीस हजार है। कितनी है? छह लाख चालीस हजार हो तो इस उम्मीदवार के पक्ष में पड़े वैध मतों की संख्या की गणना करें, यानी एक्स के पक्ष में आपको बताने वोट कितने पड़े। चलिए आइए, सबसे पहले दोस्तों आप छह लाख चालीस हजार का क्या निकालेंगे, अस्सी परसेंट, क्योंकि ये है वैलिड वोट्स। ओके, और इसको कितना मिल रहा है दोस्तों, सत्तर परसेंट, किसका, वैलिड वोट्स का। बस आंसर आ जाएगा आपका। चलिए one two three four five six, और ये चार जीरो से चार जीरो हटा देते हैं अपन। अब गुणा कर लेते हैं दोस्तों, डबल जीरो, ये आठ चौक बत्तीस, हासिल की तीन, अड़तालीस, इक्यावन इंटू सात से अब गुणा कर लेते हैं, डबल जीरो चौदह, हासिल का एक, सात एकम सात एक आठ, सात पंजे पैंतीस, तो कितने मिल रहे हैं दोस्तों, तीन लाख अट्ठावन हजार चार सौ, यानी ऑप्शन ए। और दोस्तों देखिए कौन से एग्जाम में आया और ये, ये भी इंपॉर्टेंट है, साथ साथ आप डेट भी नोट करते जाना। नेक्स्ट कैसे किया आपको समझ में आ गया होगा। अपन को बीस परसेंट जो अवैध घोषित हो गए हैं उनसे मतलब नहीं रखना है दोस्तों, क्योंकि गिनती होगी एट्टी परसेंट। तो मैंने छह लाख चालीस हजार का अस्सी परसेंट निकाला और इसका सत्तर परसेंट, तो एक ही लाइन में मैंने कर दिया, तो तीन लाख अट्ठावन हजार चार सौ मिले एक्स को। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ये बढ़िया सवाल है दोस्तों, ऐसे सवालों को आप थ्री स्टार लगाइएगा, क्योंकि ये सवाल कई बार आ चुका है और आगे भी इस तरह के सवाल मैं लेके आया हूँ आपकी लास्ट में देख लीजिएगा। अब देखिए इसमें क्या है, ध्यान से पढ़ते लैंग्वेज को। दो उम्मीदवारों के चुनाव में दस प्रतिशत मतदाताओं ने अपने मत नहीं डाले, यानी दोस्तों ये दस परसेंट ऐसे थे जो घरों से बाहर ही नहीं निकले चुनाव के दिन, ओनली छुट्टी मना रहे थे। ठीक है, इनको कोई मतलब नहीं था कौन सी पार्टी जीत रही है, कौन सी हार रही है, कितनी पार्टी है, ये सिर्फ मजे ले रहे थे छुट्टी का उस दिन का। ठीक है, ये आए नहीं बाहर। देन डाले गए कास्टेड वोटों में से भी दोस्तों जो डाले गए थे मत, उसमें से भी दस प्रतिशत मत अवैध घोषित कर दिए गए, यानी गिनती कितने पे हुई होगी दोस्तों, डाले गए के नब्बे परसेंट पे। ठीक है, जीतने वाले उम्मीदवार की वैध मतों का चौवन परसेंट मत प्राप्त हुआ और वह दोस्तों सोलह सौ बीस वोटों के बहुमत से प्राप्त हुआ, यानी कि जीत गया। सोलह सौ बीस वोटों का बहुमत प्राप्त हुआ, यानी वो सोलह सौ बीस वोटों से जीत गया। ओके, मतदाता सूची में उन लोगों की संख्या ज्ञात कीजिए जिन्होंने बोर्ड के लिए पंजीकरण करवाया, यानी टोटल वोट्स कितने थे। देखिए दोस्तों सीपीओ नौ नवंबर दो हजार बाईस को आया सवाल। आइए सबसे पहले आपको दोस्तों क्या करना है, जब भी बोर्ड नहीं दे रखे होते हैं तो टोटल वोट्स मानते हैं सौ एक्स। इस सौ एक्स में से दोस्तों दस परसेंट ऐसे थे जो घर से निकले ही नहीं, इसका मतलब डाले गए मत कितने हो गए दोस्तों, कास्टेड वोट नब्बे एक्स। ओके, इसमें से भी दोस्तों दस परसेंट ऐसे थे जिनको अवैध घोषित कर दिया गया। दोस्तों नब्बे एक्स का दस परसेंट होता है नौ, करके देख लें साइड में, वरना आपको निकालना भी आना चाहिए।
नब्बे का दस परसेंट कितना होता है दोस्तों? नौ, नौ एक्स यानी नौ को खारिज कर दिया गया, फर्जी घोषित कर दिया गया। तो दोस्तों वैध मत कितने हो गए? इक्यासी एक्स, ये थोड़ा ध्यान रखें। अब इक्यासी एक्स ही दोस्तों अपना सौ परसेंट है, ये आप ध्यान रखेंगे, ठीक है, यानी गिनती इक्यासी एक्स की हुई। अब क्या हुआ दोस्तों, एक उम्मीदवार ने इक्यासी एक्स का, ध्यान से सुनिएगा, इक्यासी एक्स का चौवन परसेंट मत प्राप्त किया, तो दूसरे को कितना मिला होगा दोस्तों, दूसरी पार्टी बी को इसका ही छियालीस परसेंट। अब देखिए बच्चे गलती क्या करते हैं, बच्चे गलती ये करते हैं दोस्तों, इक्यासी एक्स है उसमें से चौवन घटा लेते हैं, देन जो बचता है वो बी के लिए लिख देते हैं। दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, आपका इक्यासी एक्स ही अब सौ परसेंट है, ये ध्यान रखें आप, ओके। यानी इक्यासी एक्स का चौवन परसेंट किसको मिल रहा है दोस्तों, ए को, छियालीस परसेंट किसको मिला, बी को। अब देखिए दोस्तों परसेंटेज के अकॉर्डिंग, परसेंटेज के अकॉर्डिंग ए ने बी को कितने मतों से हराया दोस्तों, आठ परसेंट। आठ परसेंट भी किसका, इक्यासी एक्स का। इक्यासी एक्स का आठ परसेंट जो है दोस्तों वो है सोलह सौ बीस के बराबर। तो एक्स की वैल्यू यहाँ फाइंड कीजिए और एक्स की वैल्यू यहाँ रख दीजिएगा, आपके टोटल वोट्स आ जाएंगे। चलिए मैं देख पा रहा हूँ तो इक्यासी का दुगना होता है दोस्तों एक सौ बासठ यानी बीस बार। देन दोस्तों देखिए दोनों कटते हैं चार से दो बार, ये पच्चीस बार, और दो से ये कट जाएगा दोस्तों दस बार, और जब मैं पच्चीस को दस से गुणा करूंगा तो मेरा स्पीड फैक्टर एक्स दोस्तों आ जाएगा ढाई सौ, और ये ढाई सौ रख देंगे सौ से गुणा करने के लिए यहाँ, यानी आंसर आ जाएगा पच्चीस हजार। यानी टोटल वोट्स कितने थे जो पंजीकरण थे या रजिस्ट्रेशन थे दोस्तों, पच्चीस हजार वोट थे। ओके, बात समझ में आ गई। तो सौ एक्स मान के करेंगे तो इजी रहेगा आपके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों सात नंबर, आइए। दो उम्मीदवारों के बीच हुए एक चुनाव में एक उम्मीदवार को कुल वैध मतों का, देखिए दोस्तों पहले ही पता चल गया है वैध मत बोल रहा है, इसका मतलब यहाँ और बदमाशी हुई है, इस चुनाव में बदमाशी हुई, अवैध घोषित किए गए हैं, फर्जी घोषित किए गए हैं। वैध मतों के चालीस प्रतिशत मत प्राप्त हुए और तीस प्रतिशत दोस्तों तीस प्रतिशत कचरा यानी अवैध हो गया, इसका मतलब सत्तर परसेंट अपने काम का। बस ये थोड़ा ध्यान रखें आप। यदि मतों की कुल संख्या यानी यहाँ सौ एक्स नहीं मानेंगे दोस्तों, सात हजार पांच सौ तीन, और सात हजार पांच सौ का मैं कितना निकालूंगा दोस्तों, सत्तर परसेंट। ये होते हैं गिनती के लिए। दूसरे उम्मीदवार दोस्तों, एक उम्मीदवार को चालीस परसेंट मिले तो दूसरे को कितने मिले होंगे, साठ, तो एक ही लाइन में कर लेते इसको, बस आंसर आ जाएगा आपका one two three four, one two three four. पहले इसको इससे कर लें, पैंतीस हासिल के तीन, उनचास, उनचास और तीन बावन इंटू छह, ये आपका डायरेक्ट आंसर आ जाएगा दोस्तों। तीस का जीरो हासिल के तीन, बारह और तीन पंद्रह, हासिल का एक, तीस और एक इकतीस, यानी दूसरे उम्मीदवार को मिला दोस्तों इकतीस सौ पचास वोट डी ऑप्शन। बात समझ में आ रही है दोस्तों?
हम्म, कैसे कर रहा हूं मैं? जो चीज अवैध हो गई है उसको नहीं लेते हैं, आपके काम के सत्तर परसेंट, तो एक ही लाइन में हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ। सारे जितने भी सवाल अभी तक आए हैं पिछले दस सालों के, मैं सारे लेके आया हूं और सारे लेवल के, easy level to top level. ठीक है, चलिए देखिए ध्यान से। दो प्रत्याशियों के बीच हुए एक चुनाव में, अब दो पार्टियां दोस्तों ए और बी, दो प्रत्याशियों के बीच हुए एक चुनाव में पात्र मतदाताओं में से अस्सी प्रतिशत ने अपना वोट डाला। कितने दोस्तों? सौ एक्स थे, उसमें से अस्सी परसेंट ही डाले थे। डाले गए पांच परसेंट, देखिए दोस्तों ये थोड़ा ध्यान रखिएगा, डाले गए पांच परसेंट मतों को अवैध घोषित कर दिया गया। इसका मतलब दोस्तों मेरे काम का कितना, पिचासी जो गिनती का है, सॉरी पिचासी नहीं, सॉरी पंचानवे, पांच परसेंट किया गया है तो पंचानवे मेरा काम का। ओके, एक प्रत्याशी को दोस्तों देखिए ध्यान से, एक प्रत्याशी को दस हजार पांच सौ पैंतालीस मत मिले जो कुल वैध मतों का पचहत्तर परसेंट था। पात्र पात्र मतदाताओं की कुल संख्या ज्ञात करें, यानी टोटल वोट्स कितने थे। चलिए आइए दोस्तों, तो ऐसे सवाल कैसे करेंगे ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, मेरी बात ध्यान से सुनना, सौ एक्स मानना है। सौ एक्स में से डाले गए मत कितने थे दोस्तों, सौ एक्स थे टोटल। चलिए सौ एक्स, उसमें से भी डाले गए मत कितने थे दोस्तों, अस्सी, और अस्सी में से भी काम की चीज कौन सी है दोस्तों, पंचानवे परसेंट। तो मैं अस्सी का कितना निकाल दूंगा दोस्तों, डायरेक्ट पंचानवे। चलिए निकाल देते हैं, ठीक है, पंचानवे परसेंट, और इसका मतलब अस्सी का पंचानवे परसेंट हो गया दोस्तों आपका। यहाँ मैं कर देता हूं अस्सी एक्स का, अस्सी एक्स का दोस्तों पंचानवे परसेंट तो हो गया आपके वैलिड वोट्स। और एक जने को मिल रहा है इसी का सत्तर, सॉरी पचहत्तर, पचहत्तर, और ये जो बराबर है दोस्तों वो है दस हजार पांच सौ पैंतालीस। चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं, आपका x आ जाएगा, x को यहाँ रख देना बस। चलिए सॉल्व करते हैं इसको। सबसे पहले देखिए दोस्तों जीरो से जीरो काट देते हैं। इससे पहले अपन पच्चीस से ये तीन बार, पच्चीस से ये चार बार, पांच से ये उन्नीस बार, ये बीस बार, और बीस चौका अस्सी पूरा ही कट रहा है दोस्तों, यानी एक एक्स बन जाएगा। चलिए अभी इससे कटेगा दोस्तों उन्नीस से सीधा डायरेक्ट, उन्नीस पंजे पंचानवे, उन्नीस पंजे कितने होते हैं दोस्तों पंचानवे, बच गए दस, उतारे चार, एक सौ चार, उन्नीस पंजे पंचानवे, अगेन दोस्तों उतारेंगे नौ, उन्नीस पंजे पंचानवे यानी पांच सौ पचपन। दोस्तों देखिए तीन से कट रहा है अगेन, एक्स बराबर, जब मैं पांच सौ पचपन में दोस्तों तीन का भाग दूंगा तो अट्ठारह असल का एक पचासी, एक सौ पिचासी आपका स्पीड फैक्टर आ गया। आपसे पूछा क्या जा रहा है दोस्तों, कुल मतों की संख्या, यानी एक सौ पिचासी को सौ से गुणा कर लें आप, यानी आ जाएगा अठारह हजार पांच सौ। टोटल वोट कितने थे दोस्तों, अठारह हजार पांच सौ, बी ऑप्शन। देखिए कौन से एग्जाम में आया और टेन प्लस टू, ठीक है, डेट भी ध्यान से देखिएगा और करने की अप्रोच देखिए आप, मेन कैलकुलेशन जितना हो सके कम कीजिएगा आप। नेक्स्ट, चलिए अब अपन आते हैं दोस्तों वापस, देखिए ध्यान से क्या है सवाल। ओके देखते हैं। राजू रवि अशोक ने चुनाव लड़ा, कितने जने हो गए दोस्तों, तीन जने हो गए। राजू रवि अशोक ने चुनाव लड़ा, डाले गए पांच परसेंट वोट अवैध घोषित कर दिए गए दोस्तों, कितने, पांच परसेंट, यानी पंचानवे परसेंट आपके वैलिड थे। चलिए राजू को कुल मतों का ध्यान से देखिएगा दोस्तों, कुल मतों का बोल रहा है ये, यहाँ गलतियां मत कर देना आप, ये जो छोटा सा वर्ड है ये मरवा देता है आपको। कुल मतों का तीस परसेंट मत प्राप्त हुआ, रवि को भी कुल मतों का दोस्तों बत्तीस परसेंट मत, जीतने वाले को सबसे कम मत प्राप्त करने वाले व्यक्ति से पांच हजार एक सौ छत्तीस अधिक मत प्राप्त हुए, डाले गए मतों की कुल संख्या ज्ञात कीजिए। आइए करते हैं कैसे करेंगे। सबसे पहले दोस्तों आपको मानना है टोटल वोट सौ एक्स, उसमें से आपके पंचानवे परसेंट काम के, ओके, ये आपके वैलिड वोट्स। लेकिन दोस्तों जो राजू है, राजू को कुल मतों का, कुल मतों का मतलब सौ एक्स का यानी तीस एक्स प्राप्त हुआ, और रवि को दोस्तों कुल मतों का यानी बत्तीस एक्स, यानी अशोक को कितना मिलेगा दोस्तों, ये थोड़ा ध्यान रखना, अशोक को मिलेगा पंचानवे एक्स में से आप इन दोनों का योगफल घटा दीजिए यानी बासठ एक्स घटा दीजिए, ये थोड़ा ध्यान रखिएगा, यहाँ बच्चे गलती कर देते हैं, वो गलती आप ना करें। तो पांच में से दो गया तीन, नौ में से छह गया तीन, यानी अशोक दोस्तों विनर है देखा जाए तो। अब देखिए जीतने वाले को सबसे कम, सबसे कम किसको मिल रहा है दोस्तों, राजू को, और अशोक को तैतीस, यानी कितने का अंतर हो गया दोनों में, तीन एक्स का, और ये तीन एक्स किसके बराबर है दोस्तों, पांच हजार एक सौ छत्तीस के। तो एक्स बराबर सत्रह तीन इक्यावन होता है दोस्तों एक सौ बारह, यानी एक हजार सात सौ बारह आपका स्पीड फैक्टर आ गया। बात समझ में आ गई होगी मेरी, मैंने किस तरह से ये सवाल किया। यहाँ देखिए कुल मतों का, कुल मतों का, कुल मत माने मैंने सौ एक्स, राजू को कुल मतों का मिल रहा है तीस परसेंट यानी तीस एक्स, रवि को भी कुल मतों का, तो दोस्तों अशोक को शेष यानी कि पंचानवे से मैं ये तीस और बत्तीस को घटा लूंगा यानी तैतीस एक्स। विनर कौन है दोस्तों, अशोक। जीतने वाले को सबसे कम, सबसे कम मिल रहा है राजू को तीस, तीस एक्स और तैतीस एक्स में कितने का अंतर दोस्तों, तीन एक्स, और तीन एक्स किसके बराबर हो गया, पांच हजार एक सौ छत्तीस के, यानी एक्स आ गया है सत्रह सौ बारह, और ये सत्रह सौ बारह आप रख दीजिए यहाँ पे, तो आंसर आ जाएगा आपका, डबल जीरो लगाना है, यानी एक लाख इकहत्तर हजार दो सौ। आंसर कहीं दिख रहा है आपको ऐसे? यस, ऑप्शन नंबर सी। SSC cgl में आया हुआ है दोस्तों ये सवाल, थोड़ा ध्यान से, बस थोड़ा ये जो वर्डिंग है दोस्तों जो मैंने आपको बताई है, देखिए गोलक मार मार के, क्योंकि ये जरूरी है। यहाँ पे अगर आपने फोकस कर हटा दिया तो आपका सवाल गलत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10, जितने भी सवाल आए हुए हैं मैं एक ही वीडियो में आपको करवा रहा हूँ, वीडियो को पूरा जरूर देखें दोस्तों। इलेक्शन वाले सवाल आपके कभी भी प्रॉब्लम नहीं रहेंगे अगर आपने वीडियो को पूरा देखा है तो। आइए देखते हैं, दो उम्मीदवारों के बीच हुए एक चुनाव में कुल पिचासी परसेंट वोट पड़े, यानी कुल पड़े कितने दोस्तों, पिचासी परसेंट। उनमें से चार परसेंट वोटों को अवैध घोषित कर दिया। जो पिचासी परसेंट हुए थे उसमें से भी चार परसेंट अवैध घोषित कर दिए गए दोस्तों। इसका मतलब गिनती कितने पे हुई, छियानवे, छियानवे परसेंट किसका, पिचासी का। एक उम्मीदवार को 6,936 वोट मिले जो वैध मतों का पिचासी परसेंट था। थोड़ा ध्यान से, वैध मतों का पिचासी परसेंट था। उस चुनाव में कुल मतों की संख्या ज्ञात कीजिए। आइए करते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले अपन मान लेते हैं सौ एक्स टोटल वोट होते हैं, उसमें से भी कितने आए दोस्तों, पिचासी एक्स, ये थोड़ा ध्यान रखें। अब देखिए दोस्तों, पिचासी एक्स का आपको चार परसेंट हटा देना, यानी कि वहां गिनती कितने पे हुई है, नाइन्टी सिक्स पे। ओके, ये थोड़ा ध्यान रखिए, पचासी एक्स का नाइन्टी सिक्स एक्स आपका क्या है, वैलिड। देन दोस्तों एक उम्मीदवार को कितने मिल रहे हैं, छह हजार नौ सौ छत्तीस, और छह हजार नौ सौ छत्तीस है वो दोस्तों, इसका कितना है, पिचासी परसेंट, ये भी ध्यान रखें। यानी कि दोस्तों देखिए गिनती हुई है पिचासी एक्स पर, पिचासी एक्स का भी वैलिड वोट कितना है, नाइन्टी सिक्स परसेंट, और इनका जो वोट मिल रहा है एक जनों को वो है पिचासी परसेंट, और वो किसके बराबर है दोस्तों, छह हजार नौ सौ छत्तीस के। बस आपको यहाँ से इसको सॉल्व करना है, एक्स की वैल्यू लानी, आंसर आ जाएगा। चलिए करते हैं, सारी चीजें कट जाएगी। अभी देखिए, ये देखिए दोस्तों, सत्रह बार पांच से ये बीस बार। अगेन दोस्तों कोई चीज कट रही है, यस, ये अगेन सत्रह बार, ये बीस बार। अगेन दोस्तों देखिएगा ध्यान से, कुछ और कट रहा है, हम्म, ये आपके कट रहा है चार से, चौबीस बार, ये पांच बार, ये अगेन कट रहा है छह बार, ये पांच बार। चलिए अब मैं काट देता हूँ इसको, सत्रह छः सत्रह को छह हजार नौ सौ छत्तीस जरूर काटेगा। तो सबसे पहले दोस्तों सत्रह से काट रहा हूँ इसको। सत्रह चौका कितने होते हैं दोस्तों, अड़सठ, बच गया एक, ठीक है, जीरो आ जाएगा दोस्तों, यहाँ एक सौ छत्तीस आता है सत्रह के पहाड़े में आठ बार बोलने पे, ठीक है, चार सौ आठ। अगेन दोस्तों देखिए ये छह से कट रहा है क्या, यस, छह छंग छत्तीस, ध्यान से देखिएगा दोस्तों, छह छंग छत्तीस बच गया चार अड़तालीस, आठ बार। और ये देखिए दोस्तों वापस सत्रह से चौका, यानी कि एक्स स्पीड फैक्टर निकालना है, ये पच्चीस हो रहा है दोस्तों, ये मत भूलिएगा। चार गुणा जब आप पच्चीस करेंगे यानी स्पीड फैक्टर जो आएगा वो आ जाएगा सौ, और ये सौ कहाँ रखना है दोस्तों, सौ से गुणा करवाना, यानी टोटल वोट्स थे दोस्तों दस हजार। देखिए लग कितना बड़ा रहा था कि होगा नहीं, लेकिन इजी कितना था देखिए आप, दस हजार। सीपीओ चार जून 2022 को आया सवाल है। बात समझ में आ गई होगी आपको किस तरह से करना एक ही लाइन में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ग्यारह, आइए देखते हैं क्या बोल रहा है सवाल ध्यान से। एक नगर निगम चुनाव में, नगर निगम में जो निगम होते हैं दोस्तों उसमें चुनाव होते हैं मेयर पदों के लिए, महापौर बोलते हैं जिसको। मेयर पद के लिए दो उम्मीदवारों ने चुनाव में भाग लिया, दो व्यक्तियों ने भाग लिया मेयर पद के लिए। एक उम्मीदवार को 40 प्रतिशत मान्य मत प्राप्त हो। मान्य का मतलब दोस्तों अगेन देखिए, मान्य का मतलब ये हो गया वैध मतों का, यानी वहाँ जो हुई है वो बदमाशी हुई है, और बदमाशी कितनी हुई, तेईस परसेंट मत अमान्य थे, यानी दोस्तों सतहत्तर प्रतिशत अपने काम के मत, ये थोड़ा ध्यान रखिएगा। यदि कुल मतों की संख्या इक्कीस हजार थी तो दूसरे उम्मीदवार को मिले मान्य मतों की संख्या ज्ञात कीजिए। आइए दोस्तों सबसे पहले आपको इक्कीस हजार का कितना निकालना है, सतहत्तर परसेंट। चलिए ठीक है, एक को कितना मिला है दोस्तों चालीस परसेंट, तो दूसरे को ऑब्वियसली साठ परसेंट मिला होगा इस वैध मतों का, ठीक है। बस हो गया सवाल, आंसर आ जाएगा। एक दो तीन चार, चार जीरो से चार जीरो मैं हटा देता हूँ दोस्तों। अब ध्यान से कीजिएगा, पहले पहले मैं 21 का पाड़ा आता है इसलिए 77 से गुणा कर लेता हूँ, या 77 एकम 77 सात हासिल के सात, सतहत्तर दूना एक सौ चौपन, एक सौ चौपन और सात कितने होते हैं दोस्तों एक सौ इकसठ। देन छह से गुणा कर लें, आंसर आ जाएगा छह सात तो बयालीस का दो हासिल के चार, छह कम छह दस, हासिल का एक छत्तीस और एक सैंतीस, हासिल के तीन, छह कम छह नौ। क्या ऐसा आंसर आपको दिखाई दे रहा है ऑप्शन में? यस, पहला ही ऑप्शन है, हो गया दोस्तों। देखिएगा एक ही लाइन में आंसर ले आया हूं मैं, ठीक है, ज्यादा कैलकुलेशन नहीं करनी है आपको, मेरी अप्रोच देखनी है दोस्तों मैं किस तरह से। देखिए तेईस परसेंट अमान्य हो गए, इसका मतलब सतहत्तर परसेंट अपने काम के, और जो चीज काम की उसी पे आपको फोकस करना, ठीक है। नेक्स्ट <coughs> देखिए दोस्तों क्या बोल रहे हैं, ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन क्या कह रहे हैं। दो उम्मीदवारों के बीच हुए एक चुनाव में दस प्रतिशत मतदाताओं ने अपने मत नहीं डाले, ठीक है। ये ऐसे थे जो घर से बाहर ही नहीं निकले, अभी मैंने बताया था छुट्टी बना रहे थे चुनाव की, और डाले गए मतों के पांच परसेंट मत अवैध पाए गए। सफल उम्मीदवार को वैध मतों का पचपन परसेंट मत, इसका मतलब देखिए दोस्तों अगेन यहाँ देखिए ये काम करनी, यानी पंचानवे परसेंट आपकी वोटिंग हुई है, ठीक है। सफल उम्मीदवार को वैध मतों के पचपन परसेंट मत प्राप्त हुए और वह सत्रह सौ दस, एक हजार सात सौ दस मतों से चुनाव जीत गए। गणना करें कि कुल कितने मतदाता नामांकित थे, रजिस्ट्रेशन बताने कितने थे। तो टोटल कितने मानते हैं दोस्तों हमेशा अपन सौ एक्स, सौ एक्स में से भी दोस्तों दस परसेंट ऐसे थे जो घरों से निकले ही नहीं, इसका मतलब डाले गए मत कितने हो गए दोस्तों, डाले गए कास्टेड वोट है नब्बे एक्स, उसमें से भी दोस्तों आपका पांच परसेंट क्या कर दिया गया, अवैध। इसका मतलब दोस्तों नब्बे एक्स का पंचानवे परसेंट आपके हो गए वैध मत, यानी कि वैलिड वोट्स जिस पे होगी गिनती, ठीक है। उसमें से भी दोस्तों एक उम्मीदवार को पचपन परसेंट मत प्राप्त हुआ, किसका, इसका। और वह कितने वोटों से हार गया दोस्तों, कितने वोटों से जीत गया, सॉरी जीता है, पचपन परसेंट वाला जीत गया है सत्रह सौ। इसका मतलब दोस्तों अगर एक जने को, ध्यान से सुनना, अगर एक जने को पचपन मिल रहे हैं तो दूसरे को कितने मिल रहे होंगे दोस्तों, थोड़ा ध्यान रखना पैंतालीस परसेंट। ये थोड़ा ध्यान से देखना। वापस से देखिए, एक उम्मीदवार को, सफल उम्मीदवार को जो जीत गया उसको पचपन परसेंट मत प्राप्त हुए, किसके दोस्तों, इसके। ये आपका वैलिड वोट्स है। एक को पचपन परसेंट मिले होंगे दोस्तों इसका, तो ऑब्वियस है दूसरे को इसका पैंतालीस परसेंट। तो आप खुद बताइए पचपन परसेंट और पैंतालीस परसेंट में कितने का अंतर हो गया, दस परसेंट। यानी इसका जो दस परसेंट है दोस्तों वो किसके बराबर है, सत्रह सौ दस के बराबर। तो यहाँ से x की वैल्यू आ जाएगी और वो यहाँ रख देना, आंसर आ जाएगा। चलिए करते हैं। तो दोस्तों मैं देख पा रहा हूँ यहाँ से तो <coughs> एक और दो, दो जीरो से दो जीरो कट गए हैं। देन आप देख पा रहे हैं तो ये कट रहा है पाँच से, ये कट गया दोस्तों उन्नीस बार, ये बीस बार, और मैं देख पा रहा हूँ उन्नीस नंबर कितने होते हैं दोस्तों, एक सौ इकहत्तर, यानी ये दस बार। <clears throat> X बराबर दोस्तों देखिए ये बीस को गुणा करें दस से, यानी दो सौ, यानी स्पीड फैक्टर आ गया दो सौ, दो सौ को रख दीजिए सौ में, यानी बीस हजार वोट थे वहां पे टोटल। देखिए दोस्तों कितना इजी हो गया। थोड़ा यहाँ ध्यान रखना, पचपन परसेंट एक जने को मिले तो दूसरे को ऑब्वियस है वैध मतों का पैंतालीस परसेंट मिला होगा। दोनों का अंतर देखिए दोस्तों, हार जीत का जो अंतर होगा दस परसेंट, वो सत्रह सौ दस के बराबर होगा। ये थोड़ा ध्यान रखें आप बस। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह। यस, ये और भी बढ़िया सवाल है दोस्तों, ध्यान से देखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। <clears throat> क्या कह रहा है, एक चुनाव में तीन उम्मीदवार ए, बी और सी थे, ओके। दस प्रतिशत मतदाताओं ने मतदान नहीं किया, जो भी पात्र थे उसमें अठारह साल या अठारह साल से ऊपर वाले, उन्होंने क्या नहीं किया, इसमें वोट नहीं किया, दस परसेंट, यानी वहां कितनी हुई दोस्तों, नब्बे। मतदान करने वालों में से पैंतालीस परसेंट ने ए को, पैंतीस परसेंट ने बी को और शेष बीस परसेंट ने सी को मतदान किया। ए को डाले गए मतों में से, देखिए दोस्तों, ए को डाले गए मतों में से तीस परसेंट और बी को डाले गए मतों में से बीस परसेंट मतों को बाद में अवैध माना गया। ये थोड़ा ध्यान रखना आप। जबकि सी डाले गए सभी मतों का वैध मत माना गया, सी डाले गए सभी मतों का वैध माना गया। सी को जितने भी वोट डाले गए दोस्तों वो क्या किए गए हैं, वैध माने गए हैं। यदि ए को बी से आठ सौ बयासी अधिक वैध मत प्राप्त हुए, वैध मत प्राप्त हुए हैं, तो सी को कितने वैध मत प्राप्त हुए हैं। आइए दोस्तों सबसे पहले क्या करना है आपको ध्यान से देखिएगा, सीधा आंसर।
सौ एक्स है दोस्तों, देखिए इसमें से अपन देख लेते हैं क्या हो रहा है। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए, तो ये तीन है, तीनों को दे देते बोर्ड ए बी सी। देन देखिए दोस्तों मैं देख पा रहा हूं तो 45, देन इसका हो जाएगा 35 और ये हो जाएगा 20, तो हो गया दोस्तों टोटल 100। देन दोस्तों देखिए ए को डाले गए मतों में से तीस परसेंट, तीस परसेंट यानी 45 का पैंतालीस एक्स है दोस्तों, इसको, इसको पैंतीस एक्स और इसको बीस एक्स, ठीक है। देन दोस्तों पैंतालीस एक्स का भी कितना निकालना आपको 70 ओनली, क्योंकि काम अपने है 70 का, 30 तो अवैध हो गए तो 70 काम के हैं। चलिए तो ये सात बार कट गया, ये 45, ये यानी 5, सात पंजे पैंतीस हासिल के 3, अट्ठाईस और 3 31, यानी जो काम के थे दोस्तों वो इकतीस पॉइंट पांच एक्स था। ओके, देन पैंतीस परसेंट यानी पैंतीस परसेंट यानी पैंतीस एक्स का कितना बीस परसेंट यानी अस्सी परसेंट काम के थे दोस्तों। तो यहाँ से मैं देख पा रहा हूँ तो 4, ये 5, या सीधा ऐसे ही कर लेते दोस्तों, इतनी कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है। ये आठ पंजे चालीस हासिल के चार, आठ ही चौबीस और चार अट्ठाईस, यानी ये हो गया अट्ठाईस एक्स। अब देखिए दोस्तों मैं देख पा रहा हूं तो ए को जो मिल रहे हैं वोट एक्चुअल में वो इकतीस पॉइंट पांच एक्स है और बी को जो मिल रहे हैं वो अट्ठाईस एक्स है। इकतीस पॉइंट पांच एक्स और अट्ठाईस एक्स का जो अंतर है दोस्तों ध्यान से देखिएगा कितना हो रहा है, ये 5 और यहाँ से देख पा रहा हूं तो मैं तीन, साढ़े तीन एक्स, ये साढ़े तीन एक्स किसके बराबर है दोस्तों, आठ सौ बयासी के बराबर है। चलिए कर लेते हैं, यहाँ मैं लिख देता हूँ साढ़े तीन एक्स है दोस्तों वो है आठ सौ बयासी के बराबर। तो एक्स बराबर दोस्तों आठ सौ बयासी बटा कितना करना है आपको तीन पॉइंट पांच पॉइंट हटेगा दोस्तों, यहाँ जाएगा 10। यहाँ से मैं देख पा रहा हूँ दोस्तों ये दो बार पांच से ये सात बार, और ये सात से कट रहा है क्या, यस बारह, बारह सात चौरासी होता है दोस्तों, बच गया चार छः इंटू दो, ठीक है, ये दो सौ बावन। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई दोस्तों दो सौ बावन, ये थोड़ा ध्यान रखना, स्पीड फैक्टर दो सौ बावन। अपन से जानना चाहते हैं कि सी को कितने मिल रहे हैं, तो सी को कितने मिले दोस्तों बीस एक्स। चलिए दो सौ बावन, दो सौ बावन इधर देखिए मैं कर देता हूँ, दो सौ बावन इंटू बीस कर लीजिए, सी को जो मत मिले जीरो चार दस पांच, पांच हजार चालीस, बी ऑप्शन। ओके, बात समझ में आ गई होगी आपको, टेन प्लस टू में आया हुआ है सवाल।
देख लीजिए एकदम सही कर दिया मैंने। सौ एक्स मान के करेंगे दोस्तों तो इजी रहता है। नेक्स्ट है फोर्टीन नंबर सवाल, चलिए क्या कह रहा है ध्यान से पढ़ते हैं। सबसे पहले देखिए बहुत शानदार सवाल है, ये मैंने मेरे तरफ से लिए सवाल जो मैं आपको समझा सकूं, इससे हाईएस्ट लेवल नहीं जा सकता दोस्तों, तो थोड़ा ध्यान से देखिएगा। तेरह तक सवाल वो थे दोस्तों जो एग्जाम में आ चुके थे, अब ये सारे मेरी तरफ से आपको, चलिए करते हैं। क्या है, एक चुनाव में चार उम्मीदवार थे दोस्तों, कितने थे? चार, दो का देख लिया, तीन का, ये चार है, चार उम्मीदवार थे और पंजीकृत मतदाताओं में से अस्सी प्रतिशत ने अपना मत डाला। कितने दोस्तों? सिर्फ अस्सी परसेंट। उम्मीदवारों में से एक को डाले गए, यानी अस्सी परसेंट का तीस परसेंट प्राप्त हुआ, अस्सी का तीस परसेंट, जबकि अन्य तीन उम्मीदवारों को शेष डाले गए मत एक अनुपात दो अनुपात तीन के अनुपात में प्राप्त हुए। यदि चुनाव के विजेता को दूसरे सबसे अधिक प्राप्त करने वाले उम्मीदवार से पच्चीस सौ बारह मत अधिक मिले हो तो पंजीकृत मतदाताओं की संख्या कितनी थी? आइए करते हैं इसको, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले तो आपको मानना है दोस्तों सौ एक्स, सौ एक्स में से भी आपके डाले गए मत कितने हैं दोस्तों? अस्सी एक्स, उसमें से भी तीस परसेंट किसका, ध्यान से देखिएगा, अस्सी का तीस परसेंट, ये कह रहा है देखिए तीस परसेंट डाले गए, तो चलिए चौबीस, तो पार्टी ए को चौबीस एक्स मत प्राप्त हो गए, ठीक है, ये थोड़ा ध्यान रखना। पार्टी जो ए थी, चार पार्टी थी दोस्तों, उसमें से पार्टी ए को तीस परसेंट अस्सी एक्स का, यानी चौबीस एक्स मत प्राप्त हो चुके हैं। शेष रह गए दोस्तों रिमेनिंग, रिमेनिंग ये मैं लिख रहा हूँ रिमेनिंग, वो हो गए दोस्तों छप्पन एक्स, और ये जो छप्पन एक्स है वो तीन जनों में बट रहे हैं दोस्तों, बी सी और डी में, ये थोड़ा ध्यान रखना, एक अनुपात दो अनुपात तीन के अनुपात में। यहाँ देखिए दोस्तों ये जो छह है वो छप्पन के बराबर है, थोड़ा ध्यान रखना। तो एक कितने के बराबर आ जाएगा दोस्तों, छप्पन बटा छह यानी कि अट्ठाईस बटा तीन, दो से मैंने काट दिया, ठीक है, ये थोड़ा ध्यान रखना। यानी एक जो बराबर है दोस्तों, एक दो तीन यानी छह, छह बराबर है छप्पन के, तो एक कितने के बराबर आ गया दोस्तों, छप्पन बटा छह यानी अट्ठाईस बटा तीन, यानी बी को कितना मिल रहा है दोस्तों, यहाँ से देखिएगा मैं देख पा रहा हूं तो अट्ठाईस बटा तीन एक्स, इसको छप्पन बटा तीन एक्स और इसको मिल रहा है दोस्तों अट्ठाईस एक्स, ठीक है। अब देखिए क्या बोल रहा है दोस्तों, यदि चुनाव के विजेता को, चुनाव का विजेता कौन है दोस्तों, डी है, सामने दिख रहा है, क्योंकि इसको अट्ठाईस परसेंट मत प्राप्त हो रहे हैं टोटल, और इसको मिल रहा है चौबीस एक्स, ये थोड़ा ध्यान रखना, बस अपन को यही काम की चीज करनी है। को उम्मीदवार से पच्चीस सौ बारह मत अधिक मिले हैं तो पंजीकृत मतदाताओं की संख्या कितनी थी? आइए तो दोस्तों इन दोनों का अंतर देखिए, विजेता यही है डी और सबसे कम यही है, बाकियों के तो देखिए आप भाग देंगे तो चौबीस से कम ही आएंगे, ये आपको पता है। चलिए तो चार एक्स जो है दोस्तों वो पच्चीस सौ बारह के बराबर है। तो x बराबर दोस्तों पच्चीस सौ बारह में आप किसका भाग दे देंगे, चार। चलिए छह बार कट गया दोस्तों, बच गया एक, दो बार चला गया दोस्तों, और आठ चौक बत्तीस, यानी स्पीड फैक्टर जो आया दोस्तों छह सौ अट्ठाईस आया। और टोटल वोट पूछे जा रहे हैं दोस्तों, तो यहाँ रख दीजिए, सिंपली आ गया आंसर छह हजार, सॉरी बासठ हजार आठ सौ। ठीक है, कैसे क्या आपको समझ में आ गया होगा, बहुत शानदार सवाल था, इजी वे में कर लिया, बात समझ में आ गई होगी आपको। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, चलिए ये बहुत बढ़िया सवाल है दोस्तों, ये भी देखिए क्या होता है अगर आपको पता हो तो। एक चुनाव में दो उम्मीदवार दीपक और प्रवीण थे, ठीक है, एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे दीपक और प्रवीण। चुनाव अभियान के दौरान अब जब ये कैंपेनिंग कर रहे थे अपनी चुनाव की, तो 40% मतदाताओं ने दीपक के लिए मतदान करने का वादा किया। दीपक को बोला कि हम आपको वोट देंगे, कितने जनों ने, 40%, ठीक है, और शेष ने प्रवीण के लिए, यानी 60% का प्रवीण जी हम आपको वोट देंगे। हालांकि अब देखिए क्या हुआ, उनके हो गई चोट। क्या चोट हुई, चुनाव के दिन 15% मतदाता दीपक को वोट देने के अपने वादे से पलट गए, यानी 40% का 15% आपको निकालना पड़ेगा, वो पलट गए, यानी वो किसके पास चले गए होंगे, प्रवीण के पास। देन पलट गए और अपना वोट प्रवीण को दे दिया, ठीक है। 25% मतदाता प्रवीण को अपना वोट देने के वादे से पलट गए और अपना वोट दीपक को दे दिया। मान ले दीपक, ध्यान से देखिएगा दोस्तों, मान ले दीपक 4004 वोटों से हार गया, हार गया है, तो मतदाताओं की कुल संख्या कितनी थी, आइए दोस्तों करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों यहां से देखते हैं अपन सौ एक्स, ठीक है, सौ एक्स मान लेते हैं टोटल वोट। उसमें से देखिए दोस्तों जो शुरुआत की बात हुई थी चुनाव के दौरान दीपक के, तो दीपक को कितने जनों ने वादा किया था, चालीस एक्स ने, कि हम आपको क्या करेंगे, वोट देंगे। और प्रवीण को कितने जनों ने कहा था दोस्तों, साठ एक्स, ठीक है। अब हुआ क्या चुनाव के दिन पंद्रह परसेंट, कितने, पंद्रह परसेंट मतदाताओं ने अपने दीपक से को देने से मना कर दिया। कितने जनों ने, पंद्रह परसेंट, किसका, चालीस का। तो दोस्तों चालीस एक्स का पंद्रह परसेंट निकाल लीजिए, ये तीन बार कट गया दोस्तों, ध्यान से देखिएगा ये बहुत बढ़िया सवाल है, तीन बार और ये बीस, और ये बीस से कट गया दोस्तों दो बार, यानी छह एक्स। छह एक्स थे जो दोस्तों वो प्रवीण को नहीं दे रहे हैं, यानी ये कहाँ चले गए दोस्तों, ये चले गए थे प्रवीण के पास, ठीक है, ये पहली बात हुई। और साठ एक्स का पच्चीस परसेंट निकाल लीजिए यहां से, तो ये हो गया दोस्तों पंद्रह, यानी पंद्रह एक्स ने प्रवीण को वोट नहीं दिए, यानी दोस्तों ये छह एक्स तो इधर आ जाएगा और ये पंद्रह एक्स इधर आ जाएगा। तो दोस्तों चालीस में एक्स में से छह एक्स घटाऊंगा तो कितने हो जाएंगे चौंतीस, चौंतीस एक्स ये प्लस पंद्रह ये, तो कितना हो रहा है दोस्तों उनपचास एक्स। देन साठ एक्स में से पहले मैं दोस्तों पंद्रह एक्स घटाऊंगा तो कितने हो जाएंगे, ध्यान से देखिएगा, तो पैंतालीस और छह ये वाले जो दीपक को नहीं देखे इसको देने तो हो गए इक्यावन एक्स। तो दोस्तों विनर तो कौन है, प्रवीण ही है। उनचास एक्स और इक्यावन एक्स में जीता कौन है, प्रवीण। कितने मतों से, दो एक्स मतों से। ये दो एक्स जो है दोस्तों वो चार हजार चार के बराबर है, तो एक्स बराबर दोस्तों भाग दे दीजिएगा दो हजार दो एक्स स्पीड फैक्टर। अब पूछा जा रहा है टोटल वोट्स, तो डबल जीरो लगा दे पीछे, आंसर आ जाएगा ए। बात समझ में आ गई होगी दोस्तों मैंने कैसे किया, वापस से बताता हूँ। सौ एक्स है आपका टोटल वोट्स, उसमें से चालीस एक्स जो है वो दीपक के साथ थे और साठ एक्स प्रवीण के साथ। लेकिन चुनाव के दिन क्या हो गया दोस्तों, पंद्रह परसेंट चले गए प्रवीण के पास और इसके पच्चीस परसेंट आ गए इधर। तो पहले मैंने चार पंद्रह परसेंट निकाला, यानी छह एक्स चले गए उधर, तो चौंतीस बच गए इसके पास। और उधर वाले जो थे पंद्रह, यानी पंद्रह घटाए तो वो रह गए पैंतालीस, और इधर वाले छह उधर जाके पैंतालीस में जुड़ गए तो हो गए इक्यावन, और इधर वाले जो आए पंद्रह चौंतीस में तो उनपचास। तो जीता तो कौन है दोस्तों अल्टीमेटली, प्रवीण। कितने वोटों से, दो एक्स वोटों से। वो दो एक्स किसके बराबर थे दोस्तों, चार हजार चार के। तो एक्स स्पीड फैक्टर दो हजार दो के, पीछे डबल जीरो लगा दीजिए, टोटल वोट्स आ जाएंगे। बात समझ में आ गई होगी आपको। नेक्स्ट, ये भी दोस्तों आपके काम का। चलिए, दो उम्मीदवारों के मध्य एक चुनाव में, ध्यान से देखिए, दो उम्मीदवारों के मध्य एक चुनाव में बीस परसेंट मतदाताओं ने अपने मत नहीं डाले, यानी टोटल वोट्स जो भी थे दोस्तों उसमें से बीस परसेंट ऐसे थे जो घर से बाहर नहीं निकले। देन क्या हुआ दोस्तों, डाले गए मतों में से एक सौ बीस मत अवैध घोषित कर दिए गए। कितने, एक सौ बीस। एक सौ बीस परसेंट नहीं है दोस्तों, एक सौ बीस गिनती में, थोड़ा ध्यान रखिएगा। जीतने वाले उम्मीदवार को मतदाता सूची के, देखिए ध्यान से, जीतने वाले उम्मीदवार को मतदाता सूची का इकतालीस परसेंट मत प्राप्त हुआ। इस प्रकार उसे अपने प्रतिद्वंदी से पांच सौ बीस मत अधिक मिले। तदनुसार हारने वाले उम्मीदवार को कुल डाले गए मतों के कितने प्रतिशत मत मिले, आइए देखते हैं। सबसे पहले देखिए क्या करना, सौ एक्स मान लीजिए, सवाल को ध्यान से पढ़ेंगे वापस से। सौ एक्स, सौ एक्स में से बीस ऐसे थे जो दोस्तों घर से आए ही नहीं, नहीं आए तो इसका मतलब वोटिंग कितने पे हुई दोस्तों, अस्सी एक्स पे। इसमें से भी देखिए एक सौ बीस ऐसे मत थे जिनको अवैध घोषित कर दिया गया, यानी अस्सी एक्स माइनस एक सौ बीस, ये आपके हैं दोस्तों वैलिड। ओके, अब ध्यान से देखिएगा।
यहाँ तक ठीक है, बात आपको समझ में आ गई। बीस परसेंट नहीं निकले, सौ मानते टोटल, सौ एक्स में से बीस परसेंट ऐसे थे, बीस परसेंट ऐसे थे जो घर से निकले ही नहीं दोस्तों, यानी डाले गए मत कितने हो गए अस्सी एक्स, उसमें से एक सौ बीस गिनती के अंदर, यानी अस्सी एक्स माइनस एक सौ बीस, ये आपकी वैलिड, ठीक है। एक मतदाता को देखिए दोस्तों, मतदाता सूची का यानी कि इसका चालीस, सॉरी इकतालीस, यानी ए पार्टी को इकतालीस एक्स मिल गया, ठीक है। वापस लिख देता हूं एक बार वापस से, इकतालीस एक्स क्या हो चुका है दोस्तों, मिल गया है किसको, ए पार्टी को। तो बी पार्टी को कितना मिलेगा दोस्तों, थोड़ा ध्यान से देखिएगा, बी पार्टी को मिल रहा है, ध्यान से देखिएगा, यहाँ से इकतालीस घटा दीजिएगा। चलिए तो देखिए कितने मिल गए, यहां से ये घट गया नौ, ये हो गया दोस्तों <clears throat> उनचालीस एक्स माइनस एक सौ बीस, ये थोड़ा ध्यान रखना। इकतालीस एक्स मिले ए को, बी को मिले उनचालीस एक्स माइनस एक सौ बीस। अब देखिए दोस्तों हार जीत का जो अंतर है वो पांच सौ बीस मत है, कितना है, पांच सौ बीस मत है। चलिए आइए, तो इन दोनों का जो अंतर है दोस्तों वो कितना आ रहा है देखने पर, दो एक्स माइनस प्लस का एक सौ बीस। कैसे मैं आपको करके बता देता हूं, देखिए वापस से देखिएगा, पार्टी ए को कितने मिल रहे हैं चालीस एक्स, सॉरी पार्टी ए को मिल रहे हैं इकतालीस एक्स, और पार्टी बी को कितने मिले, इस जो वेद मत थे उसमें से इकतालीस एक्स को मैंने घटा दिया, तो उनचालीस एक्स माइनस एक सौ बीस, और इन दोनों का जो अंतर है दोस्तों वो होना चाहिए पांच सौ बीस के बराबर, ठीक है। चलिए आइए तो अंतर देख लेते हैं, मैं अंतर देखूंगा दोस्तों यहाँ से, तो चाल इकतालीस एक्स माइनस उनचालीस x minus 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 plus हो जाएगा, तो इकतालीस एक्स माइनस उनचालीस एक्स माइनस एक सौ बीस, तो इकतालीस एक्स प्लस माइनस माइनस उनचालीस एक्स प्लस का एक सौ बीस एक्स, यानी दो एक्स प्लस एक सौ बीस, ये जो है दोस्तों वो पांच सौ बीस के बराबर है। तो दो एक्स किसके बराबर हो जाएगा दोस्तों, ये प्लस का उधर जाके माइनस का हो जाएगा, तो चार सौ, एक्स बराबर दो सौ, ठीक है दोस्तों। अब पूछा क्या जा रहा है वो इंपॉर्टेंट है, हारने वाले उम्मीदवार को कुल डाले गए मतों के कितने प्रतिशत मत मिले हैं, डाले गए, तो डाले गए मत कितने थे दोस्तों, डाले गए मत कितने थे, देखिए इधर दो सौ, यानी यहाँ पे देखिए दो सौ इंटू एक्स कर लीजिए, कितना हो जाएगा सोलह हजार, सोलह हजार थे डाले गए मत। पूछा है हारने वाले को कितने मिले, तो दोस्तों देखिए हारने वाले को कितने मिलेंगे, यहां से देख लें आप, यहाँ रख दीजिए दो सौ, दो सौ ये कितना हो जाएगा दोस्तों रखने पे उनचालीस इंटू दो कर लीजिए आप इठहत्तर, इठहत्तर सौ, उनचालीस इंटू दो यहाँ रख रहा हूं दोस्तों हारने वाले को माइनस एक सौ बीस, जीरो हस ये देखिए आठ यहाँ बच जाएगा दोस्तों, सत्तर में से ये छिहत्तर, ठीक है। चलिए आपको देखना है छिहत्तर अस्सी है जो सोलह हजार का कितना प्रतिशत है, सोलह हजार, क्योंकि ये सोलह हजार यहाँ पे रखा जाएगा इसलिए तो छिहत्तर अस्सी बटा सोलह हजार इंटू सौ, ये हारने वाले को कुल डाले गए मतों का प्रतिशत मिल जाएगा। दो जीरो से दो जीरो, एक जीरो से एक जीरो। चलिए छिहत्तर यानी सात सौ अड़सठ में सोलह का भाग देंगे, सोलह चौक चौसठ होता है दोस्तों, बच गया यहाँ से बारह, एक सौ अट्ठाईस यानी कि सात बार, सैतालीस परसेंट है क्या, सॉरी सोलह आठ एक सौ अट्ठाईस होता है, सोलह आठ एक सौ अट्ठाईस होता है, चार बार बच गया कितना दोस्तों, जब मैं सोलह में से सॉरी चौसठ बारह एक सौ अड़तालीस परसेंट। आपका आंसर जो है वो दोस्तों है अड़तालीस परसेंट, ए ऑप्शन। बात समझ में आ गई होगी आपको किस तरह से किया मैंने। नेक्स्ट देखते हैं सत्तर नंबर। चलिए ये इजी है, वो सेम वही जो अपन ने पहले भी किया था। एक चुनाव में दो उम्मीदवारों ने भाग लिया, बीस परसेंट लोगों ने वोट नहीं किया, इसका मतलब वोटिंग कितनी हो गई दोस्तों, अस्सी। साढ़े बारह परसेंट मत अवैध निकले और जीतने वाले को वैध मतों का साठ परसेंट प्राप्त हुआ और वो छप्पन सौ वोटों से विजय हुआ। कुल मतों की संख्या ज्ञात कीजिए। आइए दोस्तों, सौ एक्स, इसमें से भी आपके बीस परसेंट ऐसे थे जो निकले नहीं घर से, यानी अस्सी एक्स। अब देखिए दोस्तों अस्सी एक्स का कितना, साढ़े बारह परसेंट मतों को क्या कर दिया गया, अवैध घोषित कर दिया गया। इसका मतलब वैध मत कितने हो गए दोस्तों, सत्तासी दशमलव पांच परसेंट ये वैध हो गए अवैध को निकालने के बाद। इसमें से भी एक जने को कितना मिला दोस्तों, साठ परसेंट, किसका, वैध मतों का, और वह छप्पन सौ वोटों से विजयी हो गया। तो दोस्तों देखिए विजय हो गया, इसका मतलब एक जनों को साठ परसेंट मिला दोस्तों, तो दूसरे को ऑब्वियस है कितना मिला होगा, चालीस परसेंट। साठ और चालीस का अंतर कितना होता है दोस्तों, बीस परसेंट, यानी इसका जो बीस परसेंट है वो किसके बराबर है दोस्तों, छप्पन सौ के बराबर है। ये आपको ध्यान रखना है मेनली। वापस से देखिए मैं बता देता हूँ, वैध मतों का साठ परसेंट एक जनों को मिला तो ऑब्वियसली दूसरे को कितना मिला होगा, वैध मतों का चालीस परसेंट। साठ परसेंट चालीस परसेंट का अंतर बीस परसेंट, किसका, इसका। चलिए इसको सॉल्व कर देते हैं, एक जीरो यहाँ से हटा देते हैं, एक्स की वैल्यू आती है सौ यहाँ रख देंगे, आंसर आ जाएगा। चलिए वन टू वन टू, ये हट गया दोस्तों जीरो, ये पच्चीस से कटता है, पच्चीस यहाँ कितने होते हैं दोस्तों, पचहत्तर, बच गया बारह, पांच बार कट गया दोस्तों। देन <clears throat> अगर आप देख पा रहे हैं तो ये आठ से कट जाएगा सीधा डायरेक्ट। अच्छा पच्चीस से ये भी तो काटना पड़ेगा, पच्चीस चौका सौ चालीस, चलिए ठीक है, ये सात बार, ये आठ बार, आठ सात कितने होते हैं दोस्तों? छप्पन, सौ, ये कट गया एक और ये चार बार, ये हो जाएगा चार सौ, एक्स बराबर चार सौ। यानी दोस्तों टोटल जो वोट थे वो थे चालीस हजार। कितने थे? चालीस हजार वोट, ठीक है, उस चुनाव में। देख लेना एक बार वापस से, सही किया है मैंने कैलकुलेशन, ठीक है। तो नन, इनमें से कोई नहीं, चालीस हजार वोट थे वहां। कितने थे दोस्तों? चालीस हजार, ठीक है। बात समझ में आ गई होगी आपको। ये था दोस्तों अपना चुनाव संबंधी समस्याएं जो अपन ने बढ़िया कर ली। सत्रह सवाल जितने भी बने थे मैंने आपको बता दिए हैं। दोस्तों अगर हमारा चैनल आपको बढ़िया लग रहा है, आपको मेरे कॉन्सेप्ट पसंद आ रहे हैं, तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और इसी तरह अपना प्यार बना के रखिएगा। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।